Hello friends, special dish by sarika के चैनल पर आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट taje nariyal ki burfi। इस रक्षाबंधन के अवसर पर आप ये taje nariyal ki burfi 15 minute में बना सकते हैं। तो taje nariyal ki burfi में जो जूसी टेक्सचर और जूसी स्वाद जो है ना, वो बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए आज की बढ़िया रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। taje nariyal ki burfi बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है 1 कप कद्दूकस किया हुआ fresh नारियल। ताज़े नारियल का जो ऊपर का हिस्सा होता है ब्राउन कलर का, उसे बिल्कुल हटाना है और कद्दूकस कर लेना है। अदरवाइज़ आप नारियल के छोटे-छोटे टुकड़ों को मिक्स, मिक्सी में ग्राइंड करके ले सकते हो। यहाँ हम लेंगे 1 कप दूध और 2 चम्मच के करीब मलाई लेना है। दूध के ऊपर जो मलाई रहता है ना, वही मैंने लिया है। अगर आपके पास मलाई अवेलेबल नहीं है तो आप 2 चम्मच घी भी यूज़ कर सकते हैं। बड़े कप से 1 कप मैंने लिया है ताज़े नारियल। गैस पर हम एक पैन रखेंगे और उसमें डालेंगे 1 कप ताज़े नारियल। 1 कप ताज़ा नारियल इसमें डालेंगे और ताज़े नारियल को लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्का सा रोस्ट करेंगे। इसमें पानी जो है हल्का सा सूख जाए और हमारे जो बर्फ़ी है ना वो एकदम जल्दी से बन जाए, इस तरीके से हल्का भून लेंगे। लगातार चलाते हुए लगभग 2 minute के करीब फ्राई करना है। इसका कलर चेंज होना नहीं चाहिए, हमें इसे सफ़ेद ही रखना है। इसमें हम डालेंगे 1 कप चीनी। यहाँ मैंने 2 कप fresh नारियल को कद्दूकस करके लिया है, तो उसके लिए मैं, मैं यहाँ डालूंगी 1 कप चीनी। चीनी आप कम ज़्यादा आपके स्वाद के अनुसार ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ 2 कप कोकोनट के लिए 1 कप चीनी लिया है। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है और लगातार चलाना है। उसी कप से आधा कप दूध आपको लेना है। अच्छी तरह से सभी चीज़ों को मिक्स करें, फ्लेम को मीडियम टू हाई करें। ओनली 10 minute में हमारे बर्फ़ी जो है बनकर तैयार होती है। इस रक्षाबंधन के अवसर पर फटाफट 10 minute में बनने वाली नारियल की बर्फ़ी एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसी तरह से चलाना है। बहुत ही जल्दी ये गाढ़ा होने लगती है। इसी स्टेज पर हम इसमें डालेंगे 2 चम्मच के करीब fresh cream. Fresh cream available नहीं है तो आप घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाना है। इसे हम तब तक पकाएंगे कि जब तक ये थोड़ा सा ड्राई ना हो जाए। इसमें से जो मॉइस्चर है शुगर का, शुगर की जो चाशनी बनती है ना, वो पूरा इसमें ऑब्जॉर्ब होना चाहिए और सूखा सूखा होना चाहिए। हाथ में लेने के बाद इसके गोला रेडी होना चाहिए, तभी हम गैस को ऑफ करेंगे। हम इसे ज़्यादा ड्राई नहीं करेंगे, जस्ट बर्फ़ी बनाने के लिए जैसी कंसिस्टेंसी चाहिए वैसे ही उतना ही हम इसी स्टेज पर गैस को ऑफ करेंगे। ज़्यादा ड्राई करेंगे तो उसकी बर्फ़ी नहीं बने। मैं यहाँ ले रही हूँ एक स्टील का प्लेट। आप चाहे तो कोई भी बर्फ़ी की प्लेट ले सकते हैं। इस प्लेट के ऊपर मैं थोड़ा घी लगा रही हूँ। अब हम इस प्लेट में बर्फ़ी का मिक्स डालेंगे और धीरे-धीरे इसमें इसको फैलाते हुए ऐसे स्पून से दबाएंगे।
स्क्वायर शेप में हमें बर्फ़ी बनाना है तो मैं इसे इस तरह से स्पून से दबा रही हूँ। अब ये देखिए, हमें बर्फ़ी को अच्छे से सेट करने के लिए छोड़ना है। तो बर्फ़ी को अच्छे से सेट कर लिया है। इसी तरह से सेट होने के लिए चार घंटे के लिए छोड़ देना है। अदरवाइज़ आप थोड़ी देर के लिए इसे फ्रिज में सेट होने के लिए रख सकते हैं। नारियल की बर्फ़ी जो है ना, खाने में बहुत ही जूसी और टेस्टी हो। ये देखिए, taje nariyal ki burfi बिल्कुल तैयार है। चार घंटे में हमारे बर्फ़ी जो है बिल्कुल सेट हो चुके हैं। तो इसके ऊपर मैं थोड़ा सा सिल्वर वर्क लगाई हूँ। आप चाहे तो इसके ऊपर पिस्ता या कुछ भी डेकोरेशन कर सकते हैं। अब मैं अब मैं ये कटर से इस तरह से कट कर रही हूँ। आप देख सकते हैं हमारे नारियल की बर्फ़ी बिल्कुल टेस्टी तैयार है। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। इसे हम स्क्वायर स्क्वायर शेप में ऐसे काट लेंगे। ये देखिए हमारी बर्फ़ी जो है कितनी सुंदर बनी है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इस रक्षाबंधन के अवसर पर आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो चलिए फ्रेंड्स, बाय बाय, फिर मिलते हैं ऐसे ही नई नई रेसिपीज़ के साथ।